अचानक T20 World Cup से इन दो खिलाडियों की क्यों कर दी गई छुटे खुलासे के बाद मचा हरकम बगार एक भी मैच खिलाए टीम से निकाल कर फेक दिये गई बाहर ग्रोप स्टेज की मैच खत्म होते ही रोहित शर्मा ने ले लिया बहुत बड़ा फैसला कहीं रोहित शर्मा का ये फैसला टीम इंडिया के लिए मुसीबत न बन जाए सूपर एट में मजबूत टीमों से भड़ेगी टीम इंडिया कहीं गलती से अगर टॉप आडर का कोई भी बल्लेबास हो गया चोटेल तो फिर क्या होगा लगतार तीन जीत के साथ भारते क्रिकेटीम टी-20 वाल्लकप दोजार चौबिस के सूपर एट में पहुँच चुकी है भारत को अपने आखरी लीग मैच में कैनड़ा से बिढ़ना है ये मैच फ्लोरिडा के लॉडर हिल में खिला जाएगा ग्रोप स्टेज के तीनों मुकाबले जीतने के बाद रोहित शर्मा को लग रहा है कि अभारते टीम को इन दो खिलाडियों की जरूरत नहीं है यही वज़ा रही कि इन दोनों खिलाडियों को टीम से रिलीज कर दिया गया इस बड़े फैसले में सिर्फ रोहित शर्मा कहीं हाथ नहीं है बलकि कुछ राहूल द्रवड का भी बहुत बड़ा फैसला है बी सी सी आई ने आकर ये फैसला क्यों लिया आकर क्यों इन दो भारती दिकच खिलाडियों को भारत देश लोटना पड़ा सब कुछ हम आपको आगे रिपोर्ट में बताएंगे दो ऐसे खिलाड़े जिनने बी सी सी आई ने रिजर्व प्लेयर के रूप में टीम में शामिल किया था शुमंगिल और आविश खान को रिजर्व प्लेयर के रूप में भारते टीम में जगा मिली इन दोनों खिलाड़ें ने आई पिल में शांदार प्रदर्शन किया जिस के दम पर इनने टी ट्वेंडी वर्ल्ड कप में जगा मिली टिम इंडिया के आखरी लीग मैच के बाद आपनर शोमंगिल और तेज गिंदबास आविश खान को टीम से रिलीज कर दिया गया दोनों किलाड़ी बता और रिजर्व प्लेयर के तौर पर टीम के साथ जुड़े थे बी सीसी आई ने टी ट्वेंडी वर्ल्ड कप के लिए 15 सदस्य स्कॉर्ड के साथ चार रिजर्व किलाड़ें को भी चुना था इस घटना करम की जानकारी रखने वाले बी सीसी आई की कवरिश्ट्र सुत्र ने गोपनियता के शर्ट पर पी टी आई भाशा को बताया शुमन गिल और आविश खान को किवल अमेरिका में ग्रूप लीग चरण तक ही रुखना था ये पहले से तह था इसलिए आईरलैंड के खलाब मैच के बाद उन्हें टीम से रिलीज कर दिया जाएगा शुमन गिल और आविश खान को टीम से अलग करने का तर्क बहुत सीधा है कप्तान रोहित शर्मा या स्टार बलेबास विराट कोहली अगर चोटिल होते हैं तो टीम के पास ये शस्वी जैसवाल का विकल्ब है ऐसे में चोथे सलामी बलेबास की जरूरत नहीं है गिल ने नियू यॉक में सबसे ज़ादा बलेबासी अभ्यास नहीं किया जबकि रिंकू ने नेट सत्र में काफी समय दिया रिंकू के पास मध्यकरम में किसी भी खिलाडी की जगा लेने की शमता है टीम प्रबंधन का मानना है कि तीन तेज गिंदबास के साथ हार्दिक पांडे और शियुम दूबे की मौजूदगी के खारण तेज गिंदबास आविश खान की जरूरत नहीं ऐसी किसी भी स्थितिसन बटने के लिए खली लेहमत का विकल्प मौजूद रहेगा लेकिन कहीं न कहीं टीम इंडिया को आविश खान जैसे तेज गिंदबासों की जरूरत पढ़ सकती है इसलिए रोहित शर्मा की गलती माफी लाइक नहीं है गलती से भी अगर कोई तेज गिंदबास चोटल हो गया तो टीम इंडिया मुसीबत में पढ़ सकती है